ये बात हवाओं को बताए रखना, रोशनी होगी चिरागों को जलाए रखना, लहू देकर जिसकी हिफाजत हमने की, ऐसे तिरंगे को सदा दिल में बसाए रखना। सर्वप्रथम देश के वीर जवानों को मेरा सत सत नमन। आज का हमारा टॉपिक है MILITARY RANKS, यानी Indian army, Indian navy, air force से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चंस आपके sainik school के एग्जाम या फिर जिसमें भी आपके जीके से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं, उनमें बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक होने वाला है। उससे रिलेटेड मैं सब कुछ बताऊंगा कि आपका नेवी डे कब मनाया जाता है, ठीक है, साथ में आपका air force day, Indian army day कब मनाया जाता है, साथ में रैंक सबसे ऊपर रैंक्स कौन है, वर्तमान में जितने तीनों जो सशस्त्र बल हैं अपने उनके चीफ कौन है। प्रश्न पूछ लिया तो सीडीएस के बारे में बताऊंगा, सीडीएस कौन थे, ठीक है, प्रथम सीडीएस, साथ में वर्तमान में सीडीएस कौन है, सब कुछ मैं बताऊंगा। रक्षा, जो रक्षा जितने भी क्षेत्र उनका प्रमुख कौन होते हैं, ठीक है, सब कुछ मैं आपको बताता चलूंगा। अब बस स्टार्टिंग से ध्यान देना आपको, सभी वीडियो को आप सभी लाइक कीजिए, अपने दोस्तों को शेयर कीजिए ताकि सभी साथ में मिलकर देख सके। स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो sainik school या फिर किसी भी स्कूल लेवल एग्जाम, ठीक है, जिसमें जीके का पोर्शन आता हो, उनके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो होने जा रहा है, ठीक है। अब स्टार्ट करते हैं। देखिए, इंडियन आर्म फोर्स यानी भारतीय सशस्त्र बल, यानी जो हमारे देश के वीर जवान हैं, जो सीमाओं पे तैनात है, बॉर्डर पे तैनात है और हमारी देश की रक्षा के लिए, हमारी रक्षा के लिए हमेशा रेडी रहते हैं, जिसके कारण हम यहाँ रिकॉर्ड कर पा रहे हैं, आप वीडियो देख पा रहे हैं शांति से, बिना किसी डर के, केवल हमारे देश के वीर जवानों की मदद से, ठीक है। तो अब बात करें इंडियन आर्मी, जो जमीनी स्तर पर जो बॉर्डर होता है हमारा, वहां हमारे देश की रक्षा करते हैं, ठीक है। दूसरा इंडियन नेवी, जो समुद्री स्तर पर, समुद्र की भी तो सीमा होती है ना अपने देश की, तो वहां तैनात होते हैं और हमारे देश की रक्षा करने के लिए हमेशा तत्पर होते हैं। एयरफोर्स, वायु यानी आकाश, आसमान में भी हमारे देश की रक्षा करते हैं दुश्मनों से। तो दुश्मन के अटैक कहीं से भी हो, हमारे देश की सेना हमेशा रेडी रहती है। इंडियन आर्मी के रूप में, इंडियन नेवी और इंडियन एयरफोर्स के रूप में हमेशा तैनात होती है, ठीक है। तो इन्हीं के बारे में हम सब कुछ जानेंगे। स्टार्ट करते हैं। देखिए, सबसे पहला पॉइंट तो देख लीजिए, सबसे ये क्वेश्चन भी आपसे पेपर में पूछा, the president of India is the supreme commander of the Indian arm force, यानी भारत की तीन, तीनों सेनाओं का प्रमुख कौन था? भारत का राष्ट्रपति। याद रहेगा, भारत का राष्ट्रपति। अभी भारत के राष्ट्रपति कौन है, कमेंट बॉक्स में आप सभी को लिखकर मुझे बताना है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, यहां हमने समझ लिया प्रेसिडेंट। अब देखिए इंडियन आर्मी, इंडियन आर्मी को की जो रैंक होगी, ठीक है, क्या रैंक, उनको तीन भागों में बांटा गया है। कौन कौन सी भा-, भाग में? देखिए, एक है कमीशन रैंक, दूसरे जूनियर कमीशन रैंक और तीसरे क्या है, नॉन कमीशन रैंक, ठीक है। तो उसके अनुसार हम रैंक डिवाइड करेंगे। तो ज्यादातर बेसिक जो प्रश्न आते हैं आपके कमीशन रैंक के अंतर्गत ही पूछे जाते हैं, ठीक है। इंडियन आर्मी देख सकते हैं, मैंने बताया आपकी जमीनी स्तर पर जो हमारा बॉर्डर होता है वहां तैनात होकर हमारे देश की रक्षा करते हैं।
अब आगे बढ़ते हैं, देखिए इसमें अब देखिए यहाँ पे लेफ्टिनेंट, ठीक है, पहले तो आप लेफ्टिनेंट की स्पेलिंग भी याद कर लीजिए, ठीक है। स्पेलिंग में बच्चे लोग को बहुत ज्यादा क्या होती है, दिक्कत आती है, ठीक है। इसकी स्पेलिंग पहले याद कीजिए, आपको ऐसा नहीं लग रहा ऐप तो आया नहीं, लेफ्टिनेंट बोल रहे हैं, लेकिन यहां देखिए L I E U T E N A N T, याद रहेगा, याद कर लीजिए आप सभी। लेफ्टिनेंट सबसे ये क्या है, रैंक ऊपर जो जाएंगे सबसे बड़ी रैंक रहेगी ये स्टार्टिंग से, ठीक है। तो यहां देखिए सबसे छोटी रैंक क्या है, जब स्टार्टिंग में ज्वाइन करते हैं कमीशन रैंक के, रैंक के अंतर्गत जो बात हो रही है लेफ्टिनेंट, लेफ्टिनेंट के बाद कैप्टन बनते हैं, ठीक है। थल सेना बात हो रही है ना, थल सेना यानी इंडियन आर्मी, ठीक है, थल सेना, थल सेना, ठीक है। कैप्टन, कैप्टन के बाद मेजर, मेजर के बाद देखिए लेफ्टिनेंट कर्नल, कर्नल की भी स्पेलिंग आप याद कर दीजिए, ठीक है। लेफ्टिनेंट के क्या बताया मैंने, L I E U T E N A N T, और कर्नल का C O L O N E L, ठीक है। इसके बाद फिर कर्नल बनते हैं, कर्नल के बाद बनते हैं ब्रिगेडियर। आप सीक्वेंस वाइज देखते जाइए, यहां से स्टार्ट हो रही है लेफ्टिनेंट से captain, major, lieutenant colonel, colonel, इसका brigadier, major general, lieutenant general, then सबसे ऊपर की रैंक होती है जनरल। तो आपसे ज्यादातर क्वेश्चन पूछे सबसे छोटी रैंक कौन सी है तो लेफ्टिनेंट, सबसे बड़ी रैंक कौन सी है तो जनरल। जनरली बात हो रही है, ठीक है। विशेष युद्ध के दौरान रैंक बनती है उसको भी मैं अभी बता दूंगा आपको, तो यहां देख सकते हैं। या फिर आपसे क्रम पूछ लिया जाए, बढ़ते क्रम में जमाइए या फिर घटते क्रम में जमाइए, तो उस हिसाब से आप यहां सीक्वेंस से कॉपी में अपनी रैंक को एक बार नोट कर लें, ठीक है। अब देखिए रैंक कैसे पहचाने, यहां आप बैज देख के पहचान सकते हैं, बैज, ठीक है, बैज देख के पहचान सकते हैं। अभी आर्मी के चीफ कौन है बताइए, आर्मी चीफ मतलब थल सेना के प्रमुख कौन है, जनरल मनोज पांडे, याद रहेगा, नोट कर लीजिए। यहां देखिए कौन है अभी, general Manoj Pande, army chief general Manoj Pande, ठीक है। तो अब मैंने अभी क्या बताया, जनरल सबसे बड़ी रैंक होती है किसमें, थल सेना में। अब देखते हैं, देखिए उनके बैच जो थे, देखिए फील्ड मार्शल, सबसे फील्ड मार्शल यहां सबसे शुरू में क्यों लिखा हुआ है, जैसे मैंने स्टार्ट किया था lieutenant, captain, major, lieutenant colonel, colonel, लेकिन यहां फील्ड मार्शल क्यों है, मैंने अभी बताया ना, विशेष परिस्थिति में, विशेष बड़े युद्ध के दौरान यह रैंक बनती है, ठीक है, लीड करने के लिए यह रैंक बनती है फील्ड मार्शल की रैंक। तो लेकिन अगर जनरली आपसे पूछा जाए तो जनरल को ही आपको बताना है, फील्ड मार्शल की रैंक अभी तक केवल दो ही लोग के पास हुई है। आपको कमेंट बॉक्स में लिखकर बनाना है कि अभी तक हमारे देश में कौन कौन फील्ड मार्शल हुए हैं, दो फील्ड मार्शल हुए हैं, उनके नाम आप सभी को लिखना है, ठीक है। जनरली आपका क्वेश्चन आएगा, जनरल ही लिखना है आपको, फील्ड मार्शल विशेष युद्ध के दौरान बनती है रैंक। अब आगे देखें, देखिए अभी हमने क्या जूनियर कमीशन रैंक है जो बात की है, और एक नॉन कमीशन रैंक। तो जूनियर कमीशन रैंक में कौन कौन सी रैंक होती है, देखिए सूबेदार मेजर, सूबेदार और नायब सूबेदार, ठीक है, याद रहेगा।
नायब सूबेदार, सूबेदार और सूबेदार मेजर। इधर कंपनी क्वार्टर मास्टर, हवलदार, सी क्यू एम एच, हवलदार, नायक और लॉन्स नायक। ये याद रहेगा सभी को, देख लीजिए, इसको नोट करते जाइए, ठीक है। जीसीओ ने जूनियर कमीशन ऑफिसर के बैच कौन कौन से, देखिए सूबेदार मेजर के लिए ये देखिए, पहले नायब सूबेदार, उसके बाद सूबेदार, फिर सूबेदार मेजर, ठीक है। इस हिसाब से रैंक बढ़ रही है, ठीक है। सूबेदार मेजर सबसे ऊपर, यहां से स्टार्ट हुए ऐसे, ठीक है, यहां भी, ठीक है। अब अगर बात करें एनसीओ का मतलब क्या है, नॉन कमीशन ऑफिसर, ठीक है। तो यहां पे देखिए कौन कौन सा, लॉन्स नायक, नायक, हवलदार एंड इसके बाद क्या है, कंपनी क्वार्टर मास्टर हवलदार, ठीक है, ये उनके बैजेस है। इंडियन आर्मी, इंडियन आर्मी से रिलेटेड और क्या पूछा जा सकता है आपसे, थल सेना की, की मोटो क्या है, मोटो यानी ध्येय वाक्य, ध्येय वाक्य क्या है, सेवा परमो धर्मा, सर्विस बिफोर सेल्फ, मतलब सेवा ही परम धर्म है, सर्विस बिफोर सेल्फ, ठीक है। यहां इंडियन आर्मी का। अब थल सेना का दिवस कब मनाया जाता है, हर वर्ष कब मनाया जाता है, थल सेना दिवस मनाया जाता है 15 जनवरी को। आपको समझाया था थल सेना, समझिए आप सबसे पहले जमीनी स्तर पे ही तो रहेंगे, जमीनी स्तर पे जो हो रहा है तो थल सेना हो गई, थल सेना सबसे पहला महीना, सबसे पहले यानी 15 जनवरी को मनाया जाता है, ठीक है, थल सेना दिवस। नेक्स्ट आगे देखें, अगर आप नवोदय विद्यालय की तैयारी कर रहे हैं अभी 2023 के लिए, तो 29 अप्रैल को आपका एग्जाम होने वाला है, ठीक है, 29 अप्रैल को आपका एग्जाम होने वाला है, तो आप हमारे अर्जुन बैच से बहुत ही अच्छे ढंग से तैयारी कर सकते हैं, ठीक है। इसमें आपको कंप्लीट वीडियो लेक्चर्स मिलेंगे, एक्सरसाइज क्वेश्चन, चैप्टर के टेस्ट होंगे आपके, और टेलीग्राम ग्रुप है जहां बच्चे होंगे और आपके डाउट भेजेंगे क्वेश्चन, आपके सभी डाउट भी वहां क्लियर होंगे, बच्चे ही कर देंगे, कुछ से रिलेटेड वीडियो बना देंगे। अगर आप तैयारी को बहुत ही अच्छा मुकाम देना चाहते हैं तो हमारा अर्जुन बैच ज्वाइन करके अभी इनरोल कीजिए और स्टार्ट अपनी प्रिपरेशन कीजिए। द्रोण स्कूल के ऐप में आपको सब कुछ मिल जाएगा। नेक्स्ट ईयर यानी अभी जो क्लास फोर्थ में है 2024 के लिए नवोदय विद्यालय की तैयारी कर रहे हैं, उनके लिए Navodaya alpha batch, Navodaya 10 mock test, Navodaya 10 mock test है, हिंदी मीडियम और इंग्लिश मीडियम दोनों में उपलब्ध है। मॉक टेस्ट यानी जैसा आपका एग्जाम होता है उसी तरीके से क्वेश्चन पेपर तैयार किए गए हिंदी और इंग्लिश मीडियम में। अनलिमिटेड अटेम्प्ट होंगे इसमें, टाइमली टेस्ट होंगे, मतलब कि आपको ढाई घंटे दो घंटे का समय मिलेगा नवोदय के पेपर में दो घंटे का और sainik school के पेपर में ढाई घंटे क्लास सिक्स के लिए सिलेबस के अनुसार क्वेश्चन होंगे। मॉडल पेपर तो सबसे ज्यादा जरूरी है क्योंकि इसमें पचास मॉडल पेपर यानी चार हजार क्वेश्चन मिल जाएंगे आपको। चार हजार क्वेश्चन, दो हजार क्वेश्चन किसके, मेंटल एबिलिटी, एक हजार क्वेश्चन मैथ्स, फिर लैंग्वेज, तो इतने से बहुत ही अच्छे ढंग से तैयारी हो जाएगी। डाउनलोड कर सकते हैं पीडीएफ को, वीडियो सॉल्यूशन मिलेगा। पहले आप मॉडल पेपर खुद से सॉल्व कीजिए, दो दो घंटे में आप सॉल्व करने की कोशिश कीजिए, दो घंटे का पेपर होता है मॉडल पेपर, यानी जैसा आपका पेपर आता है उसी तरीके से तैयार किया गया, सिलेबस बेस्ड क्वेश्चन होंगे, ठीक है, और हाई सक्सेस रेट।
सैनिक अल्फा, सैनिक अल्फा, सैनिक अल्फा मतलब जब आप sainik school की तैयारी करें नेक्स्ट ईयर 2024 के लिए तो आप ज्वाइन कर सकते हैं सैनिक अल्फा बैच। इसमें भी वीडियो लेक्चर्स मिलेंगे, एक्सरसाइज क्वेश्चन, चैप्टर के आपके टेस्ट होंगे और टेलीग्राम ग्रुप की सुविधा होगी। तो बहुत ही अच्छे, इस बार के बच्चों का भी परफॉर्मेंस बहुत ही अच्छा रहा, तो आप ज्वाइन करके स्टार्टिंग स्टार्ट कर सकते हैं अपनी प्रिपरेशन। आपके क्या होगा, जनवरी, ठीक है, जनवरी 2024 में आपका एग्जाम होगा, तो अभी से आप इनरोल करके अपना स्टार्टिंग कीजिए, धीरे धीरे बेसिक क्लियर करते हुए चलिए, तो आपके लिए ज़्यादा बेनिफिशियल होगा, ठीक है। जैसा आपको मैंने नवोदय के मॉक टेस्ट के बारे में बताया, सैनिक मॉक टेस्ट, इसमें ढाई घंटे का समय मिलेगा, बाकी सब कुछ सुविधा सेम है, अनलिमिटेड अटेम्प्ट कितने भी दे सकते हैं सिलेबस के अनुसार, मतलब सैनिक के सिलेबस के अनुसार क्वेश्चन होंगे। कितने बच्चों ने टेस्ट दिया उसमें आपकी रैंक कौन सी है, हिंदी मीडियम इंग्लिश मीडियम दोनों में उपलब्ध है, ठीक है। ये हमारा कॉन्टैक्ट नंबर है, देख लीजिए, इस पर आप कॉल करके इंफॉर्मेशन ले सकते हैं कोर्स से रिलेटेड। और एक कूपन कोड दे दूं, alpha ten, A L P H A one zero, alpha ten coupon code apply करके बिना गैप के लगाना, ठीक है, तो आपको दस प्रतिशत की छूट मिल जाएगी। यहाँ पे वन जीरो है, ये एक ग्रुप है टेलीग्राम ग्रुप, ज्वाइन कर लीजिएगा यहाँ से डायरेक्ट सर्च करके, या फिर मैं आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, देख लीजिए। आगे बढ़ते हैं, इंडियन एयरफोर्स की बात करें, जो क्या बताया था मैंने, जो वायु आसमान में हमारी जो सीमा होती है वहां हमारे देश की रक्षा करने के लिए तैनात होते हैं वायु इंडियन एयरफोर्स के जो जवान है, ठीक है। इंडियन एयरफोर्स की बात करें तो फिर रैंक की बारी आएगी, तो फ्लाइंग ऑफिसर, फ्लाइंग ऑफिसर सबसे छोटी रैंक स्टार्ट होते हैं, ठीक है। इसके बाद फ्लाइट लेफ्टिनेंट, ठीक है, फ्लाइट लेफ्टिनेंट के बाद क्या है, स्क्वाड्रन लीडर, ठीक है, squadron leader, wing commander, wing commander के बाद एयर मार्शल, एयर मार्शल के बाद एयर वाइस मार्शल, एयर, देखिए यहां क्या हुआ, एयर मार्शल, फिर एयर वाइस मार्शल, देन क्या है एयर कॉमोडोर, इसका group captain, then air chief marshal. सबसे बड़ा पोस्ट कौन सा, एयर चीफ मार्शल, और सबसे छोटा फ्लाइंग ऑफिसर। अपना ये दोनों मेन याद करना है और एक सीक्वेंस कम से कम कॉपी में लिख के रखें, ताकि अगर बढ़ते क्रम आपसे, अगर आपसे पूछ लिया जाए ना कि इस क्रम में बताइए सबसे ऊपर कौन है, अगर आपको एक दो तीन ऑप्शन दे दिए जाए तो इसमें सबसे बड़ी रैंक कौन सी है, तो ये वाली रैंक है ना, ऐसे पूछ दिया जाए तीनों में बड़ी रैंक कौन सी है, तो आपको बताने के लिए रेडी रहना है, ठीक है। अब देखिए बैचेस आप देख सकते हैं, इसमें भी देखिए एयर चीफ मार्शल सबसे बड़ा है, लेकिन विशेष युद्ध के दौरान marshal of the Indian air force, marshal of the Indian air force की उसमें फील्ड मार्शल और इसमें marshal of the Indian air force की जो रैंक है वो बनती है विशेष युद्ध के दौरान, तो इसको आप सभी को याद रखना है, ठीक है। यहां मैं आपको सीक्वेंस बता चुका हूं और ये बैचेस आप देख सकते हैं। देखिए एयर चीफ मार्शल अभी कौन है, एयर चीफ मार्शल मतलब वायुसेना के प्रमुख कौन है, भारतीय वायुसेना के प्रमुख कौन है बताइए, air chief marshal V R Chaudhari, याद रहेगा, ठीक है, Vivek Ram Chaudhari, air chief marshal Vivek Ram Chaudhari, याद रखिएगा। उसमें मैंने क्या बताया था आपको, आर्मी चीफ कौन है, मनोज पांडे, बताया जनरल मनोज पांडे। और इसमें क्या होता है, एयर चीफ मार्शल कौन है? विवेक राम चौधरी, ठीक है, याद रहेगा। अब इंडियन एयर फोर्स का ध्येय वाक्य क्या है, मोटो क्या है? नभा स्पृश्यम दीप्तम, यानी touch the sky with glory, touch the sky with glory, ठीक है, हम अपने स्काई आसमान को टच करेंगे विथ ग्लोरी, जीत के साथ, ठीक है। और यहां देखिए वायुसेना प्रमुख नभा स्पृश्यम दीप्तम। और वायुसेना दिवस कब मनाया जाता है? 8 अक्टूबर। बताया था वायुसेना यानी आसमान, ठीक है, तो 8 अक्टूबर आ, आ, आ रहा है ना, तो याद रखिएगा 8 अक्टूबर। अब देखिए next, Indian navy, Indian navy जो समुद्री सीमा की रक्षा करने के लिए हमेशा तैनात रहते हैं, मतलब कहीं से भी दुश्मनी आक्रमण ना हो पाए हमारे पास, ठीक है, दुश्मन की तरफ से सभी हमारी सेना तैनात रहती है ताकि हम चैन से सांस ले सकें, तभी तो हम चैन से यहाँ रह पा रहे हैं, ठीक है। तो ये हो गया इंडियन नेवी, ठीक है, इंडियन नेवी। अब इनकी रैंक की बात करें तो सब लेफ्टिनेंट, सबसे छोटी rank sub lieutenant, then lieutenant, lieutenant, commander, commander, then captain, commodore, rear admiral, vice admiral और एडमिरल। एडमिरल सबसे बड़ा पोस्ट और सबसे छोटा पोस्ट कौन सा है? सब लेफ्टिनेंट। यहाँ देख लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए या फिर आप ऐसा कीजिए कॉपी में नोट कर लीजिए, ठीक है। ये बैचेस हैं, देखिए इसमें देखिए सबसे बड़ा पोस्ट मैंने बताया था एडमिरल, ठीक है, लेकिन विशेष युद्ध के दौरान एडमिरल ऑफ द फ्लीट तैयार होती है, जैसे फील्ड मार्शल उसमें, ठीक है, उसमें बना था field marshal, marshal of Indian air force, air force में। और यहां देखिए क्या है, admiral of the fleet, admiral of the fleet क्या है, विशेष युद्ध के दौरान बनती। जनरली पूछा जाए तो एडमिरल, उस अगर आपको आर्मी में बात किया जाए तो जनरल, ठीक है, एयर चीफ मार्शल वायुसेना में, और यहां बात की जाए नेवी में तो एडमिरल सबसे बड़ी पोस्ट है। अभी कौन है chief of the Indian navy? R Hari Kumar. कौन? आर हरि कुमार। तो हमने तीनों के चीफ देख लिए, तीनों मतलब आपके इंडियन आर्मी के चीफ कौन है? General Manoj Pande. India air force के चीफ कौन है? इंडियन एयरफोर्स के Vivek Ram Chaudhary. Air chief marshal, पूरा नाम लेना है, ठीक है, air chief marshal Vivek Ram Chaudhary, ठीक है। और ए, और क्या चीफ ऑफ इंडियन आर्मी कौन है? आर हरि कुमार। तीनों चीज को आपको याद रखना। इनका ध्येय वाक्य देखिए, इंडियन नेवी का ध्येय वाक्य क्या है? सना क्या है? स नो वरुणा, मतलब may the lord of water be auspicious unto us, ठीक है, may the lord of water be auspicious. ये पूछा जाता है, ध्येय वाक्य पूछा जाता है ना, तो हिंदी इंग्लिश दोनों में याद रखना है, स नो वरुण। और नौसेना, नौसेना दिवस का मनाया जाता है 4 दिसंबर। तो हमने दिवस जो है बताता हूं मैं आपको कि पहले इंडियन आर्मी यानी थल, थल सेना दिवस का मनाया जाता है सबसे पहले 15 जनवरी। और आसमान की बात करें यानी वायुसेना दिवस का मनाया जाता है 8 अक्टूबर। आ जा रहा है, आ जा रहा है तो 8 अक्टूबर दोनों में, ठीक है, याद रखिएगा। अब नौसेना दिवस का मनाया जाता है 4 दिसंबर, ठीक है, याद रहेगा सभी को। अब देखते हैं सीडीएस की पोस्ट, इससे रिलेटेड क्वेश्चन आ सकते हैं। CDS chief of defence staff, रक्षा प्रमुख, ठीक है। अभी आपने क्या, आपको देखिए एक चीज मैंने सबसे स्टार्टिंग में आपको बताई थी, एक, एक चीज देखिएगा आप, कंफ्यूज नहीं होना यहाँ पे। हाँ ये बताई थी ना मैंने कि the president of India is the supreme commander, यानी भारत की तीनी, तीनों सेनाओं का प्रमुख कौन होता है? भारत का राष्ट्रपति, ठीक है, ये चीज याद रखिएगा। अब ठीक है, तीनों सेनाओं का प्रमुख भारत का राष्ट्रपति, जो भी भारत। अब देखते हैं, अब देखिए यहां पे सीडीएस यानी रक्षा प्रमुख, तीनों सेनाओं का प्रमुख पूछा जाए तो राष्ट्रपति, ठीक है, और रक्षा प्रमुख ये है, सीडीएस को ही रक्षा प्रमुख हिंदी में कहा जाता है। तो पूछा जाए कि पहले अपने सीडीएस कौन थे? जनरल बिपिन रावत 1 जनवरी 2020 को क्या भारत के प्रथम रक्षा प्रमुख बनाया गया था, ठीक है। तो वर्तमान में कौन है? एक विमान दुर्घटना में इनकी मृत्यु हो गई थी, ठीक है। अब उनके बाद कौन? जनरल अनिल चौहान वर्तमान सीडीएस है। कौन है? जन, जनरल अनिल चौहान। अब सीडीएस का क्या काम है देखते हैं। सीडीएस जो होते हैं चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ, प्रधानमंत्री और रक्षा मंत्री के लिए महत्वपूर्ण रक्षा और रणनीतिक मुद्दों पर सरकार के लिए सलाहकार के रूप में कार्य करेंगे। सीडीएस तीनों सेनाओं के मामलों में रक्षा मंत्री के प्रधान और सैन्य सलाहकार, मतलब जो सामंजस्य स्थापित करने के लिए मुख्य अधिकारी होंगे कौन? मतलब Indian air force, Indian navy और इंडियन आर्मी के भी सामंजस्य स्थापित करने के लिए कौन? सीडीएस होते हैं, ठीक है। तीनों सेनाओं के मामलों पर रक्षा मंत्री के प्रधान सैन्य सलाहकार के रूप में कार्य करेंगे, ठीक है। सुप्रीम कमांडर कौन होंगे? वो तो पता है हमको कि देश के राष्ट्रपति होंगे, ठीक है। तो ये चीजें हमने देख ली कि चीफ कौन थे, पहले सीडीएस कौन थे, जनरल बिपिन रावत, और अभी कौन है, जनरल अनिल चौहान, ठीक है। और इंडियन आर्मी के चीफ कौन है, क्या बताया मैं, जनरल मनोज पांडे, और एयरफोर्स के चीफ कौन है, air chief marshal Vivek Ram Chaudhari. और अगर बात करें नौसेना के प्रमुख यानी इंडियन नेवी के कौन है, एडमिरल आर हरि कुमार, ठीक है। तो इतनी चीजें आप सभी को याद रखनी है। अब देखिए इससे रिलेटेड इससे ज्यादा क्वेश्चन कुछ भी नहीं आएगा, इतना एक वीडियो को अच्छे से लिखिए, कॉपी में नोट कीजिए और अच्छे से रिवाइज करना, आपके एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो है, ठीक है। सभी दोस्तों को शेयर कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। अगर चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पे क्लिक करें ताकि ऐसी इन्फॉर्मेशन सबसे पहले आपके पास आ सके, ठीक है। आप सभी को बताना कमेंट बॉक्स में कैसा लगा आपको ये वीडियो, और फिर मिलते हैं इसी प्रकार के वीडियो के साथ।